दोस्तों, आप लोगों को भी पता है जैसा कि महाभारत में हुआ था, अभिमन्यु चक्रव्यूह के अंदर चला तो गया था लेकिन उसको ये नहीं पता था कि बाहर कैसे निकलते हैं। तो वैसे ही अपने ट्रेडिंग में भी होता है, अगर आप सही टाइम पे Entry भी ले लिए लेकिन आपको पता नहीं कि Exit कहाँ पे करना है, Stoploss कितना है, ये सारी चीज़ें अगर आपको नहीं पता है तो आप भी यहाँ पे लॉस कर बैठेंगे। तो इन सभी चीज़ों को आप लोग कैसे मेंटेन रखेंगे और बेस्ट ट्रेड की अपॉर्चुनिटी को मिस नहीं करेंगे, वह कौन सी स्ट्रेटजी जिसको आप फॉलो कर सकें। अगर आप बिगनर हैं तो आपको वीडियो को बिल्कुल देखना चाहिए, या फिर अगर आप लॉस को रिकवर करना चाहते हैं या फिर ट्रेडिंग में अभी भी आप प्रॉफिटेबल TRADER नहीं बन पाए हैं तो वीडियो को तनिक भी आपको स्किप नहीं करना है। आज की वीडियो में दोस्तों हम लोग देखेंगे कि best place of Stoploss putting in trading, यानी ऐसी कौन सी जगह है जहां पे हम लोग Stoploss लगा सकते हैं और बहुत हाई चांस रहेंगे कि वहां पे आपको Stoploss ना कटें। क्योंकि अगर आप सपोर्ट पे यहाँ पे Stoploss लगाएंगे तो आप अगर वहाँ पे Trade कर रहे हैं तो आपका Stoploss हंटिंग जरूर की जाएगी सेलर के द्वारा। जैसे कि ये क्या है, अपना अगर रेजिस्टेंस है और आपने यहाँ पे ब्रेकआउट पे Trade किया और आपने यहीं पे Stoploss लगा दिया या इसी के आसपास लगा दिया एक दो कैंडल पे, तो आपका Stoploss यहाँ पे क्या है सौ परसेंट यहाँ पे कटेगा ही, क्योंकि आपने सही जगह पे Stoploss को नहीं लगाया है, जिसके कारण यहाँ पे आपका Stoploss हंट कर दिया जाएगा। अब देखें दोस्तों, Stoploss कटेगा ये तो आपको मानना पड़ेगा, लेकिन हम लोग कुछ ऐसी टेक्निक का यूज करके अपने जो Stoploss हंटिंग की प्रोबेबिलिटी है उसको यहाँ पे कम कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपने दस Trade लिए और आपके यहाँ पे सात यहाँ पे Stoploss हंटिंग की वजह से यहाँ पे प्रॉफिट चला गया, आपसे लॉस हो गया, तो आप यहाँ पे इस रेशियो को चेंज करके दस से पाँच या फिर दो भी ला सकते हैं अगर सही से इसको यूज करेंगे और सही से Trade करेंगे इसका यूज करके। लेकिन इन सभी चीज़ों को यूज करते हुए आपका यहाँ पे रिस्क मैनेजमेंट और मनी मैनेजमेंट और आपकी साइकोलॉजी तीनों यहाँ पे डेवलप होनी चाहिए। अगर आपका यहाँ पे रिस्क मैनेजमेंट सही नहीं है तब आप क्या है इसका यूज नहीं कर पाएंगे। अगर आपका यहाँ पे मनी मैनेजमेंट भी नहीं सही है तब भी आप इसका यूज नहीं कर पाएंगे। तो इन दोनों चीज़ों को खासकर यहाँ पे इम्प्रूव करने की कोशिश करें। रिस्क मैनेजमेंट आप खुद ही फॉलो करेंगे तभी हो पाएगा। ओके, हम चाहे जितना आपको बता दें लेकिन आप अगर इसको फॉलो करेंगे तभी कर पाएंगे Trade, नहीं तो आप यहाँ पे लॉस ही बुक कर पाएंगे। मनी मैनेजमेंट क्या होता है, ये क्या है सिंपल, आप यहाँ पे ये ध्यान रखेंगे कि जो अपना कैपिटल है इसका यहाँ पे जो मैक्सिमम पार्ट है वो आपका यहाँ पे Stoploss के तौर पे ना जाए। जैसे कि अगर आपने यहाँ पे सौ परसेंट आपका यहाँ पे कैपिटल है और आप यहाँ पे दिन में पाँच परसेंट से ज़्यादा रिस्क नहीं लेते हैं डेली बेसिस पे, तो ये सही है। लेकिन आपने क्या किया, बीस परसेंट का आर ओ ई यहाँ पे यहाँ पे Stoploss के रूप में दे दिया, तो आपको ऐसा नहीं करना है। ये नहीं कि आपने आप दस हज़ार रुपये अकाउंट में डाले और तीन हज़ार रुपये चार हज़ार रुपये लॉस कर दिया। तो ऐसा नहीं करना है, ज़्यादा से ज़्यादा हज़ार या पाँच सौ रुपये से ज़्यादा लॉस नहीं लेना है दस हज़ार रुपये के अकाउंट में। ओके, तो ये सारी बातें तो बेसिक हैं, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि ये सब होता क्या है। लेकिन हम लोग आज की वीडियो में क्या देखेंगे, Stoploss कहाँ पे लगाएं, सही जगह क्या है और कौन-कौन सी टेक्निक है जिसका यूज करके हम लोग Stoploss को सही जगह पे प्लेस कर पाएंगे। देखिए दोस्तों, अगर आप यहाँ पे ट्रेडिंग कर रहे हैं तो कितने टाइम फ्रेम पे करेंगे तो आपका सही Stoploss बैठेगा। तो अगर आप फाइव मिनट या पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पे Trade को कर रहे हैं तो अगर आप इस टाइम फ्रेम पे Stoploss को लगाने जाएंगे तो वहाँ पे जो पॉइंट निकल के आएंगे बहुत ही हाई निकल के आएंगे। जैसे कि bank nifty में सौ डेढ़ सौ पॉइंट का निकल के आएगा Stoploss, तो इतने बड़े Stoploss क्या है इनिशियल टाइम में आप नहीं ले सकते। तो इसलिए सबसे जो बेस्ट टाइमिंग रहेगी आपका यहाँ पे थ्री मिनट का रहेगा, किस लिए, Entry करने के लिए। लेकिन जो परफेक्ट Entry होगी आपकी वन मिनट टाइम फ्रेम पे देख के ही करना है। जैसे कि यहाँ पे क्या हुआ, जैसे यहाँ पे मार्केट ने ब्रेकआउट दिया यहाँ पे नीचे और आपने क्या तुरंत Trade ले लिया, लेकिन ऐसा नहीं करना है। आपको वहाँ पे वन मिनट का टाइम फ्रेम चेंज करके देखना है कि तो अगर रिवर्सल हो रहा है तो थोड़ा वेट कर लीजिए, यानी सही प्राइस पे आपको मिल जाए तो वो थोड़ा सही रहता है। जैसे कि आपने यहाँ पे मार्केट ऑर्डर मार दिया, सौ रुपये पे बाई हो गया, लेकिन अगर थोड़ा आप वेट करते तो आपको नाइन्टी फाइव में भी वो चीज़ें मिल जाती। तो अगर नाइन्टी फाइव में वो प्रीमियम आपको मिल रहा है तो इधर ही आपका क्या है पाँच रुपये का प्रॉफिट इस साइड से अगर देखेंगे तो हो रहा है, और जब आप उधर प्रॉफिट बनाएंगे तो वहाँ से आपका होगा। तो इस सही से अगर करेंगे इस टाइप से तो आपका Stoploss भी यहाँ पे कुछ कम लगेगा और टारगेट भी अच्छे खासे यहाँ पे निकल के आएंगे दोस्तों। ओके, तो इन सभी चीज़ों को मेंटेन रखना है और वेट करके Trade करना है, ना कि मार्केट और तुरंत खींच देना है, जितने पे मिल रहा है उतने पे ले लें। लेकिन जब आप ट्रेंड हो जाएंगे, स्कैल्पिंग करेंगे, तब आप ये सब यूज कर सकते हैं मार्केट ऑर्डर। लेकिन अभी क्या है, कम प्राइस में खरीदने की कोशिश करें। ओके, अब देखिए यहाँ पे Stoploss कैसे पुट करेंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, थ्री मिनट का टाइम फ्रेम लगाना है, तीन मिनट का टाइम फ्रेम रहेगा। अब हम Stoploss कैसे लगाएंगे ये आपको पता होना चाहिए। यहाँ पे दो तीन तरीके हैं, चलिए हम आपको बता देते हैं। सबसे पहला यहाँ पे तरीका क्या है कि जहाँ पर भी कोई स्विंग बनना है तो उसके Stoploss ऊपर लगाएं। जैसे कि यहाँ पे देखेंगे कि मार्केट अगर नीचे आ रहा है या यहाँ से क्या है लोअर लो ऐसे बनाता हुआ आ रहा है, तो हमको क्या करना है, अगर हम सही जगह पे Entry लिए हैं, जैसे हमने यहाँ पे Entry लिया तो पहला Stoploss अपना कहाँ पे होगा, इस स्विंग के ऊपर होगा। अगर सही मायने में देखेंगे तो इस स्विंग के ऊपर अपना एसएल रहना चाहिए। अब क्या जब मार्केट नीचे आया, फिर से यहाँ पे हाई लगाया, फिर यहाँ पे क्या है ब्रेक किया, तो आपका Stoploss यहाँ पे हो जाना चाहिए। अगर जब हम इस तरह से ट्रेल करेंगे Stoploss तो हमको यहाँ पे क्या है प्रॉफिट होने के जो चांस रहेंगे बहुत हाई रहेंगे और आप क्या है मैक्सिमम प्रॉफिट बुक कर पाएंगे। जैसे यहाँ पर देखिए दोस्तों, अगर कोई यहाँ पे सही टाइम पे इधर यहाँ पे Trade करता तो उसका पहला Stoploss कहाँ पे था, इसके ऊपर था, अस्सी पॉइंट का Stoploss था उसके हिसाब से। अब अगर हम देखेंगे तो उसको ट्रेल करते करते यहाँ पे कहाँ पे ले आएगा, जिस जब इसको ब्रेक किया ना, इसके ऊपर था, जब यहाँ पे ब्रेक किया तो इसके ऊपर था। अब क्या है वो, जब मार्केट में फास्ट मोमेंटम होता है तो उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, कैंडल स्टिक से यहाँ पे ट्रेल करना स्टार्ट कर देते हैं। जैसे कि जब ये तीन चार कैंडल स्टिक बन रही थी ना, तो यहाँ से क्या है बाउंस बैक भी अचानक हो जाता है। तो हमको क्या करना है, कैंडल स्टिक के ऊपर Trade करना है। इसके बाद अगर कोई स्विंग मिले तो उस पर करना है और उस पर करना है। इसके बाद क्या है, यहाँ के आखिरी में निकलेंगे। तो इस तरह से हम क्या है पूरे ट्रेंड को कैच कर सकते हैं बिना Stoploss हंटिंग कराए और सही जगह पे Trade लेके। ओके, ये नहीं कि आप यहाँ पे फास्ट मोमेंटम में निकल गए, Stoploss भी नहीं लगाया और मार्केट ऑर्डर में कूद गए, तो ये सब नहीं करना है। सही टाइम पे Entry लेना है और सही टाइम पे Entry आप कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, अगर देखेंगे ना तो यहाँ पे क्या है, लो भी ब्रेक हो रहा था, रिटेस्ट भी हुआ, तो आप यहाँ पे Trade ले सकते थे। और मार्केट में बड़े मोमेंटम कभी-कभी आते हैं, तो इसलिए इसको मिस नहीं करना है किसी भी हालत में। ओके, तो पहला तो तरीका ये होगा कि हम स्विंग टू स्विंग यहाँ पे Trade करेंगे, Stoploss हंट यहाँ पे लगाएंगे। ये तो क्या है कि जेन्युइन तरीका है जो कि सभी लोग यूज करते हैं, बिल्कुल सिंपल तरीका। लेकिन एक क्या है, एक एडवांस तरीका क्या है, उसका नाम क्या है, A T R. A T R बहुत लोग इसका यूज कर रहे होंगे अभी तक, जो लोग नहीं जानते तो उनको बता दें, एवरेज ट्रू रेंज है जो कि यहाँ पे इंडेक्स की या फिर स्टॉक की बताई बताता है यहाँ पे कि कितना है इस समय। तो यहाँ पर हम देखेंगे bank nifty में, ये देखिए आपको सिंपल इसमें समझना क्या है, ये हम आपको बता देते हैं जो मेन मेन चीज़ें हैं। देखिए आप अगर कहीं पर भी सपोर्ट पे Trade अगर कर रहे हैं, ओके, और आपने क्या किया, Trade बनाया, पोजीशन आपने बनाया यहाँ पे सपोर्ट पे, तो आपको तो पता नहीं है ना कि Stoploss कितना रखना है यहाँ पे। तो आप यहाँ पर देखेंगे क्या, जो एटीआर में वैल्यू शो हो रही है, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे 26 शो हो रही है, तो 26 जो पॉइंट रहेगा, ओके, वो कहाँ से रहेगा, इस सपोर्ट एरिया से 26 पॉइंट दूर रहेगा। जैसे अगर हम देखेंगे तो हम लोग कहाँ पे लगाएंगे, इधर अपना Stoploss रहेगा और 26 ए निकालेंगे और यहाँ पे जो एक स्विंग होगा उसके नीचे लगाएंगे। देखिए ये क्या अभी 43 है, यहाँ पे क्या 26 पॉइंट ऐसे यहाँ पे Stoploss ये रहेगा एटीआर को देख करके। तो ये क्या है, परफेक्ट Stoploss बैठेगा अगर इस तरह से अगर हम निकालेंगे Stoploss तो। ओके, तो हमको इनके वैल्यू का यूज करना है। जैसे कि यहाँ पे मार्केट ने ब्रेकडाउन दिया, देखिए मार्केट ने यहाँ पे क्या किया, ब्रेकडाउन दिया, आपने यहाँ पे कहीं पर भी Trade लिया, तो आप क्या करेंगे, इस हाई से जो ये स्विंग है ना अपना, ये ऊपर वाला, कौन सा, ये वाला, देखिए इस हाई से कितना पॉइंट, 18 पॉइंट, इस हाई से अपना क्या रहेगा, 18 पॉइंट ऊपर Stoploss रहेगा दोस्तों। ओके, 18 पॉइंट ऊपर रहेगा Stoploss ये। और Trade हमने कहाँ पे बनाया था, फॉर एग्जाम्पल हमने क्या है इस कैंडल पे बनाया, तो टोटल हम देखेंगे तो 50-55 पॉइंट का Stoploss हो जाएगा। तो इस तरह से Stoploss लगाएंगे ना एटीआर का यूज करके, जो कि एवरेज आपको बताता है, तो जिससे आपका Stoploss इतनी जल्दी हंट नहीं होगा और वहीं से क्या है वापस लौट आएगा मार्केट। तो इस तरह से आपका Stoploss हंटिंग का यूज करके सही जगह पे Trade कर सकते हैं एटीआर का यूज करके। एवरेज ट्रू रेंज होता है, आप यहाँ पे इसके सेटिंग में भी जा सकते हैं, देख सकते हैं, बहुत सिंपल है और आप इसका यूज कर सकते हैं दोस्तों। ओके, तो सिंपल है क्या है, दो टेक्निक हैं जिसका अगर आप यूज करते हैं तो Stoploss ट्रेल कर सकते हैं। ओके, और बाकी तो आपको यहाँ पे सपोर्ट रेजिस्टेंस का यूज ही करना है। जैसे कि यहाँ पे अगर देखेंगे तो मार्केट क्या कर रहा है, साइडवेज कर रहा है ना, तो इसको हम क्या कर सकते हैं, एक जोन में बंद कर सकते हैं और जहाँ पर भी मार्केट में कोई अच्छा खासा मोमेंटम होगा ऊपर साइड में या फिर नीचे साइड में, तो हम लोग Trade करेंगे। सिंपल ये आपको यूज करना है और ये अगर इन्हीं चीज़ों का यूज करते हैं तो आप बढ़िया से Trade ढूंढ पाएंगे सही जगह पे। अब देखें यहाँ पे एक टेक्निक आपको ये भी पता होना चाहिए कि जैसे कि मार्केट अगर दो दिन साइडवेज रह गया तो आपको उसके चक्कर में यहाँ पे अपना पूरा कैपिटल वाइप आउट नहीं करा देना है कि आज हमको Trade करना है। जैसे कि अगर इस दिन मार्केट साइडवेज हो गया, यहाँ पे साइडवेज हो गया, तो आपको थोड़ा वेट करना है। अगर दो दिन लगातार मार्केट साइडवेज है ना, तो इसका मतलब क्या है, तीसरे दिन बहुत ही तगड़ा धमाका करने वाला है मार्केट। ओके, अगर यहाँ पे जितना मार्केट साइडवेज रहेगा उतना यहाँ पे क्या है, नेक्स्ट चांस में मार्केट मोमेंटम देगा। जैसे अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो एक दो दिन मार्केट बहुत साइडवेज रहा और आप इस दिन देख सकते हैं मार्केट ने कितना अच्छा खासा मोमेंटम दिया, वो भी एक्सपायरी के दिन। तो आप यहाँ पे सोच सकते हैं कि कितना अच्छा यहाँ पे प्रॉफिट हुआ होगा लोगों को जो लोग इसको Trade किए होंगे। ओके, तो आपको साइडवेज मार्केट को देख के यहाँ पे परेशान नहीं होना है। उसका मतलब क्या है, मार्केट में कुछ ना कुछ अलग होने वाला है, धमाका होने वाला। अब जैसे मार्केट यहाँ पे क्या है, साइडवेज बन रहा है ना, यहाँ पे देखेंगे कंडीशन, तो हमको करना क्या है, हमको इसको सिंपल इसको एक बॉक्स में डाल देना है और सिंपल क्या यूज करेंगे, आरएसआई का यूज करेंगे। आरएसआई सिंपल यहाँ पे क्या है, ऐसे यूज कर लेंगे जो कि आपको डिफॉल्ट में मिल जाएगा। अब आप दोस्तों देख सकते हैं कि मार्केट क्या है, नीचे आ रहा है, मार्केट एक जगह पे स्टेबलाइज है, लेकिन जो अपना आरएसआई है ना, ये देखिए इसमें क्या हो रहा है, डाइवर्जन हो रहा है दोस्तों। क्या हो रहा है, डाइवर्जन। तो इसका मतलब क्या है, अगर मार्केट ने इस हाई को ब्रेक किया तो मार्केट आज ही या फिर कल एक दो दिन में पूरा मार्केट तगड़े से इसको रिवर्स मारेगा जरूर, अगर इसने अपने लो को ब्रेक नहीं किया और हाई को अगर ब्रेक कर दिया तो, क्योंकि आरएसआई यहाँ पे क्या है, बुलिश डाइवर्जन दे रहा है आरएसआई में। तो इस तरह से हम क्या थोड़ी थोड़ी चीज़ों को सभी में देख के Trade कर सकते हैं और सही तरीके से Trade करके यहाँ पे प्रॉफिट बना सकते हैं। और Stoploss ट्रेलिंग तो आपको आ ही गया होगा गाइज, I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगर आप ऐसे यूज करेंगे तो आप बच जाएंगे जो यहाँ पे Stoploss हंटिंग होते रहते हैं गाइज। ओके, तो लिंक आपको सारी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी, तो आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं सारी चीज़ें। टेलीग्राम फ्री में ज्वाइन कर सकते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप भी आपको मिल जाएगा। ओके, तो इसी के साथ मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।